दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक 10 जनवरी 2023 है, 24 है, सॉरी। आज की देववाणी, जनवाणी, मंगलवाणी, मैं उस परम सत्ता को नमन करता हूँ। हे ईश्वर, तू सबका भला कर, ईश्वर मेरे सामने खड़ा है। दोस्तों, अभी मेरे साथी लोग प्रार्थना पर बैठे हुए हैं। मैंने उनको बोल दिया है कि भाई मैं तो थोड़ा लेट आऊँगा, अभी मेरा वीडियो नहीं बना, मुझे अपनी दिहाड़ी तो पक्के कर लेने दो। आज का वीडियो का उसने परमात्मा ने मुझे हेडिंग दिया। यद्यपि मैं चेहरा दिखा रहा हूँ, इसका इधर से देख लीजिए, बोल कर सुना दूंगा। ये आज का हेडिंग है, विषय है भारत सावधान। क्या भारत सावधान? सब जल्दी सुबह सुबह ध्यान से धीरे धीरे समझ समझ कर सुने कि यह अलवर वाला मंगल, सड़क छाप मंगल आखिर बोल क्या रहा है, क्यों बोल रहा है, क्या तैयारी करने के बाद बोल रहा है, या इसके पीछे कोई और बोल रहा है। हाँ, तो विषय को दोबारा सुन ले। भारत सावधान। सब भारतीय जल्दी जल्दी सुबह सुबह ध्यान से धीरे धीरे समझ कर सुन लें, रिप्ले कर करके सुन लें कि यह अलवर वाला सड़क छाप मंगल आखिर आखिरकार बोल क्या रहा है, क्यों बोल रहा है, क्या तैयारी करने के बाद बोल रहा है, या इसके पास इसके पीछे कोई और बोल रहा है। हाँ दोस्तों, अवश्य सुनो, और सुनो ही नहीं, सुनाओ भी, इसको शेयर भी कर, शेयर भी करो, ये उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। भारत सावधान। भाई मैं भारत को सावधान कर रहा हूँ। मेरा देश है, मेरी मातृभूमि है। मैंने यहाँ पर, यहाँ मैं पैदा हुआ हूँ, यहाँ चलना खेलना सीखा है। मेरा शरीर इस मिट्टी से बना है। मैं भारत को सावधान तो करूँगा ही। आप कहोगे भाई हाँ करो करो करो। हाँ तो दोस्त सुनो, यहाँ भगवान प्रत्यक्ष है, प्रत्यक्ष है, सामने बैठा है। मैं ऐसे नहीं बोल देता कि भगवान मेरे सामने खड़ा है, सबका हिसाब किताब रखता है।
तो सुनो, भारत सावधान के कहने के पीछे क्या मकसद है? वैसे तो दुनिया एक टर्मोइल से गुजर रही है, एक विप्लव से गुजर रही है। सारी दुनिया अपने व्यक्तिगत कर्मों का और सामूहिक कर्मों का फल भोगने के लिए जो अब परमात्मा हिसाब किताब बराबर कर रहा है। सारी दुनिया भारत ज़्यादा तकलीफ में है। भाई भारत ज़्यादा तकलीफ में है, क्यों है और होगा? क्योंकि भारत में कुछ ऐसे ही अपराध हुए हैं, क्राइम जो जनरली मानवता करती है। छोटे जीवों को मारकर खाना, सेक्स के प्रति अपराध, बच्चों के प्रति अपराध, धन की वजह से अपराध, जीलक्ष्मी की वजह से अपराध, पद की वजह से अपराध, अहम की वजह से अपराध, अज्ञानता में अपराध या और किसी प्रकार के अपराध ज़्यादातर सभी देशों में होते हैं, लगभग बराबर किसी होते हैं। सबको सुंदर औरतें चाहिए, सबको धन चाहिए, सबको ताकतवर पोस्ट चाहिए। इस चक्कर में आदमी अपने होश भूल जाता है, गलती करता है और अपराध हो जाते हैं। लेकिन भारत एक विशेष कैटेगरी का देश है, यहाँ पर एक विशेष अपराध हुआ है, जैसा अपराध कहीं नहीं हुआ। क्या पता जर्मनी में हुआ हो जहाँ पर ऐसे कांड हुए थे। वह क्या अपराध है? पूरी मानवता के प्रति अपराध। उस अपराध का नाम है मनु अपराध, मनुवाद का अपराध। मुट्ठी भर लोगों द्वारा सबको बंधक बना लेना, अपने अलावा न किसी को पढ़ने देना, न खाने देना, न पीने देना, न न्याय से रहने देना, न प्रेम से रहने देना, सम्मान से नहीं रहने देना, सबको बंधक बना लेना। और भारत में ये हुआ है, और ये हुआ ही नहीं, हजारों साल तक चला है, जिसकी वाइब्रेशन से सारा भारत का अंतरिक्ष भरा हुआ है। जिस अंतरिक्ष में है वाइब्रेशंस, एंटिटीज, पापों की कुंडली और पता नहीं क्या क्या। इसलिए दुनिया को जो भुगतना पड़ेगा अपने पापों की वजह से, नॉन वेज की वजह से, मूक जीवों को खाने की वजह से, नेचर के प्रति अन्याय करने की वजह से, सेक्स के प्रति, बच्चों के प्रति, धन धन की वजह से, या जैसे भी अपराध हैं, सब जगह हैं, सब जगह तो करना पड़ेगा, भारत को एडिशनल भुगतना पड़ेगा।
और वह सामने है। ऐसा अपराध कहीं नहीं हुआ। आदमी के बच्चे को डॉगी का बच्चा नहीं, सुअर का बच्चा ही बना दिया गया और परमानेंटली उसको छाप दिया गया कि तू ऐसा ही रहे। और इससे बड़ा अपराध क्या है कि अपराध हो जाते हैं, हमको समझ जाना चाहिए, पश्चाताप कर लें, प्रार्थना कर लें, उसका फल भुगत लें, उसके बाद समझ जाएँ, लेकिन भारत नहीं समझता। ये वही अपराध है जो वैदिक धर्म से उपजा, वर्णाश्रम व्यवस्था से उपजा, मनु व्यवस्था से उपजा, ब्राह्मण व्यवस्था से उपजा, जो शैतानिक व्यवस्था है उससे उपजा। चाहे वो कितने ही दिन चले उससे फर्क नहीं पड़ता। भाई अंधकार भरे समय में चला जो चला, इसका मतलब ये नहीं है कि वो सही होगा। जहाँ मानवता के साथ कितने अन्याय अत्याचार हुए, मैंने पिछले वीडियो में बता ही चुका हूँ, उसकी वजह से भारत को ज़्यादा भुगतना पड़ेगा। और भारत को क्या, विशेष रूप से हिंदुओं को भुगतना पड़ेगा, और हिंदुओं में हिंदुओं के पटेलों को, ठेकेदारों को भुगतना पड़ेगा, यानी उन बड़ी जातियों को भुगतना पड़ेगा। यानी उन जातियों को, उन सरनेम वालों को भुगतना पड़ेगा। ज़्यादा भुगतेंगे तो सारे ही। इसलिए दोस्तों समझ लो कि भारत सावधान क्यों हो जाए। इसमें बचाव भी हो सकता है, ईश्वर बड़ा दयालु है यदि समय पर चेत जाए तो, लेकिन कोई चेतने का नाम ही नहीं लेता। इसलिए उस परम पिता ने आज मुझे लिखाया ये। मैंने उससे कहा है कि ये मंगल को सुनने की क्यों कर रहे हो भाई, मैं तो एक लल्लू सा आदमी, अनपढ़ सा आदमी, सड़क छाप सा आदमी, लेकिन उसकी मर्जी उसने लिखा है, भारत सावधान, सब जल्दी सुबह सुबह ध्यान से धीरे धीरे समझ समझ कर सुने कि ये मंगल अलवर वाला सड़क छाप सा क्या बोल रहा है, आखिरकार क्या बोल रहा है, क्यों बोल रहा है, क्या तैयारी करने के बाद बोल रहा है, और इसके पीछे कोई और बोल रहा है या ये बोल रहा है।
ये चिरकुट जो उधम मचाए फिरते हैं, इनका ये पता नहीं चलेगा। भाई ये मुझे ऐसा बताया, देखो मैं कुछ नहीं, मेरे मैं नहीं कह रहा, उन देव शक्तियों ने जो बोलता है कि ये चिरकुट जो उधम मचाए फिरते हैं कि ये बुलडॉग और जर्मन शेफर्ड पट्टा बांधे जो उधम मचाए फिरते हैं, वे ऐसे बैठ जाएँगे जैसे गुब्बारे में से हवा निकलने के बाद वह छोटा सा होकर बैठ जाता है कि अब नहीं उठने का मैं। जरा तसल्ली रखो लोगों, अपने कियों के लिए कुछ समझ लो, उनके लिए पश्चाताप कर लो, उनके लिए माफ़ी मांग लो, अपना रास्ता बदल लो और वही काम करो जो सबको ज़रूरत है, सबको मानवता के लिए होना चाहिए। वरना भारत की, विशेष रूप से भारत के हिंदुओं की, विशेष रूप से हिंदू धर्म के पटेलों की, विशेष रूप से इन दो जातियों की, विशेष रूप से इन उधम मचाने वालों की, विशेष रूप से इनकी जिनके पास कुछ प्रतिशत लोगों के पास पूरी धन सत्ता है, जिन्होंने पूरे देश को किडनैप कर लिया है, इनकी ऐसे पता नहीं चलेगा। ये सभ्यता ऐसे नष्ट हो जाएगी इन लोगों की। ये हिंदू सभ्यता, विशेष रूप से ये हिंदुओं के पटेलों की सभ्यता, ये हिंदुओं के धनवानों की सभ्यता, जैसे बेबीलोन, मेसोपोटामिया, माया और मिस्र, कौन कौन सी सभ्यताएँ नष्ट हो गई और कितनी सभ्यताएँ समुद्र के अंदर गर्भ में समाई हुई हैं, कब आई और कब चली गई। जैसे एक ही उस क्षुद्र ग्रह से उल्का पिंड टूटा और उन डायनासोरों का पता नहीं चलता वो गायब कहाँ हो गए। उधम मत मचाओ लोगों। क्या कुछ धन धन इकट्ठा हुआ, क्या कुछ सत्ता पर अधिकार हुआ, चिंगाड़ने लगे हो। सब वही वही करो जो सबके हित में है। थोड़े से दिनों का जीवन होता है। जो मैं बोलता रहता हूँ, मैं कोई पटेल नहीं हूँ। अरे मेरे को तो, मैं तो किसी अवश हूँ, किसी शक्तियों के वश में, वो मुझसे बुलवाती हैं, मैं बोल देता हूँ, मेरी क्या औकात भाई। मैं तो ऐसे ही अलवर में घूमता रहता हूँ, कभी-कभी बाहर भी घूमता रहता हूँ, लेकिन मुझे जो बोला है वो मैं आपको बोल देता हूँ। सब वही वही करो। ये सत्ता छीनी जाने वाली है, ये धन छीना जाने वाला है, ये इज्जत छीनी जाने वाली है, ये बहन बेटियाँ भी छीन सकती हैं।
ये दो, ये जातियाँ, ये नस्लें गायब ही हो जाएँगी यदि ये पाप का रास्ता नहीं छोड़ा तो। कौन सा रास्ता? कि हम ही खाएं पिएं, हम ही पढ़े लिखें, हम ही मौज करें, हम ही धन रखें, हम ही हथियार रखें, और नहीं। जिन लोगों को ब्रांड कर दिया, फ्रीज कर दिया कि वो ऐसे ही बने रहेंगे। यह भेड़ और भेड़िए का खेल नहीं है, जंगल का भेड़िया और हिरण का खेल नहीं है, ये आदमी के बच्चे हैं। इसलिए अभी भी समझ जाओ, जो ये देवात्मा मेरे पीछे बोल रही है वो सबकी मुझे दोस्त लगती है, बड़ी कोई पवित्र आत्मा लगती है, जो मुझसे बुलवाती है कि ऐसा बोल मंगल, मैंने कि सर बोल दूंगा, चिरकुट उड़ जाएंगे। आज भारत, आज दुनिया में जो परमाणु बम बन रहे हैं उनमें ज़्यादातर हिस्सा भारत पर गिरने के लिए बना हुआ है कि ये लोग नहीं समझते। यहाँ अपराध का गढ़ रहा है, ऐसे अपराध हुए जो कहीं नहीं हुए और समझने का नाम ही नहीं लेते। इन लोगों पर, इन हिंदुओं पर, इन हिंदुओं के, के पटेलों पर, इन जातियों पर, उन पैसे वालों पर, इन सत्ता वालों पर, इन पवित्र स्थलों के इंचार्जों पर, इन मनु जो एक गुंडाइज्म है, इनके ठेकेदार, इनके सरमाएदार, इन शंकराचार्यों पर गिर जाएगा। सुन लो, गिर कर रहेगा। ज़्यादा जल्दी मत भड़कना, मुझे तो वह संभालेगी जो मुझसे कह रही है कि तू ये ऐसा बोल। आखिरकार इस वाद ने दिया क्या मानवता को? समझ लो इसे। नस्लें गायब हो जाएंगी, इतिहास की चीज बन जाओगे। ये फलती फूलती सभ्यता जिसके हाथों में सारी धन है, सारा सत्ता है, सारी ताकतें हैं, सारा देश की संस्थाएं हैं, सारी मिलिट्री है, सारी पुलिस है, सारा मीडिया है, ऐसे गायब हो जाएगी ये कल्चर। जैसे मिस्र की सभ्यता, बेबीलोन की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, माया सभ्यता और जाने कहाँ कहाँ की सभ्यता नष्ट हो गई। और ऐसा ही होगा। वह देव शक्ति कहती है कि बचना है तो बच लो, कुछ ईश्वर की मेहरबानी हो जाए। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत।